अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने अपना usa का tiktok account नहीं बनाया तो आज की वीडियो में मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन तीन मेथड बताने वाला हूं जिनको यूज़ करके आप बड़ी आसानी से अपना usa का tiktok account बना सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपके पास Pakistan का फ़ोन नंबर है और Pakistan का जीमेल है तो आप उसको यूज़ करके बड़ी आसानी से अपना usa का tiktok account बना लेंगे। और यकीन करें जो तीसरा मेथड है वो मेरा मोस्ट फेवरेट है, अगर आप उसको यूज़ कर लेते हैं तो आप एक नहीं, दो नहीं, अनलिमिटेड usa के tiktok account बना के उससे अर्निंग कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको आपने एक लाइक ज़रूर करना है। चैनल पर नया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास सबसे पहले आ सके। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे, क्योंकि पहला एक ऐसा मेथड है जो कि आप pc या लैपटॉप पे परफॉर्म करेंगे, उसके बाद बाकी जो दो मेथड हैं वो आप अपने मोबाइल पे यूज कर सकते हैं। तो चले लैपटॉप की स्क्रीन पे।
तो ये वाला जो मेथड है ये खासकर इंडिया के लोगों के लिए है, जो इंडियन लोग मुझे देखते हैं उनके लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चेक कर ले, मैंने आरडीपी ऑन की हुई है और अपने लैपटॉप के अंदर की हुई है। अगर आप Pakistan में बनाना चाहते हैं तो आप वीपीएन या कोई भी मतलब आईपी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट के आउटलुक का एक अकाउंट क्रिएट करना है, ठीक है। आपके पास अगर इससे पहले कोई जीमेल है, कोई फ़ोन नंबर है इंडिया के अलावा, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखें, मैं एक जीमेल क्रिएट करना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं सिंपल नाम दे के नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड लिखूंगा, ठीक है। पासवर्ड आप कोई भी लगा सकते हैं जो कि ये एक्सेप्ट करे, ठीक है। उसके बाद सिंपल आपने क्या करना है, आपने इसको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने ये कह रहा है कि आपने अपने जीमेल का फर्स्ट नेम और सेकंड नेम देना है, तो आप कोई भी रख लें, ठीक है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो आपने जैसे इसका नाम दे दिया उसके बाद आपने इसको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि ये यूनाइटेड स्टेट की कंट्री का है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपनी डालनी है। अब डेट ऑफ बर्थ आपने फेक नहीं डालनी, कोशिश कीजिएगा अगर डेट ऑफ बर्थ अपनी ओरिजिनल ही डालिएगा। उससे ये होता है कि बाज़ औक़ात अगर आपका अकाउंट वेरिफिकेशन पे चला जाए तो आप इजीली उसको रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कोई भी मतलब डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ, ठीक है। मैं आपको प्रेफर कर रहा हूँ कि आपने ओरिजिनल डालनी है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सिंपल इसको नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप इसको नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने ये थोड़ी वेरिफिकेशन मांगेगा, ठीक है। यहाँ पे एक मतलब पजल आएगा, आपने वो सॉल्व करना है, ठीक है। इसको नेक्स्ट करेंगे ना, ये देखें ये एक पजल आ गया है। तो ये ऊपर कह रहा है कि आपने चंद कलर्स वगैरह सेलेक्ट करने हैं जो कि एक जैसे हैं, ठीक है। तो उसको आपने सेलेक्ट कर लेना और सेलेक्ट करने के बाद आपका ये अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। याद रहे कि ये इंडिया के लोगों के लिए खासकर और बांग्लादेश के लिए है, ठीक है। जैसे आप करेंगे तो ये देखिए ये हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है उसी तरीके से, ठीक है। यहाँ पे इनकी नई मेल भी आ चुकी है कि हम आपको welcome करते हैं। अब आपने क्या करना है, आपने नए ब्राउजर में जाना है और वहाँ पे जाके आपने लिखना है tiktok, ठीक है। तो tiktok लिखने के बाद आपने tiktok को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। यहाँ पे नीचे एक साइन अप का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। आपने साइन अप करना है, ठीक है। साइन अप पे ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूज़ ए फ़ोन नंबर और ईमेल, Facebook और उसके बाद गूगल से भी ये कंटिन्यू कर सकते हैं, ट्विटर से भी बना सकते हैं। तो हमने अभी अभी एक ईमेल बनाया था, हम उसके ऊपर मतलब अपना अकाउंट बनाएंगे। तो यहाँ पे ये चेक करें, ये usa का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। आपको नीचे फ़ोन के साथ ही नीचे आपको usa का आ रहा है। इसका मतलब ये है कि हम जो अकाउंट बनाने जा रहे हैं ना वो usa base ही होगा, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ अपनी सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद अब जहाँ पे फ़ोन नंबर का ऑप्शन है ना, उसी के राइट साइड पे साइन अप जीमेल का ऑप्शन है। आपने जीमेल को स्विच कर लेना है और यहाँ पे वही ईमेल डालनी है जिसके ऊपर पहले TikTok का अकाउंट ना बना हो। तो मैंने अभी अभी एक जीमेल बनाई है, अगर आपकी पुरानी भी है तो वो भी चल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे डालने के बाद आप पासवर्ड पे आपने सेंड कर देना है, ठीक है। जैसे आप इसको सेंड करेंगे तो आपका वेरिफिकेशन कोड आपके ईमेल पर चला जाएगा जो हमने अभी अभी बनाई है, ठीक है। तो ऑलरेडी मैं मतलब वहाँ पर लॉगिन हूँ, यहाँ पे अभी कोड आ जाता है, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। जैसे ही रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे मेरे सामने एक TikTok का अकाउंट का ये देखें ये कोड भी आ चुका है। सिंपल मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद अब मैं वहाँ पे जाके ना अपनी आरडीपी के अंदर यहाँ पे वो पुट कर दूंगा, ठीक है। जैसे ही मैं इसको पुट करूँगा तो सिंपल नेक्स्ट करूँगा तो मेरा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। बस इतना आपने करना है। यहाँ पे ये देखें साथ ही वो आपसे आपका मतलब नाम पूछ रहा है, अब TikTok आपका नाम पूछ रहा है कि आपने यूज़र नेम क्या रखना है। तो यूज़र नेम कोई भी रख ले, कोई मसला नहीं है, ठीक है। फेक रख लें, ओरिजिनल रख लें, लेकिन अपनी नीच से रिलेटेड रखें, ठीक है। तो जैसे ही आप इस पर ऊपर मतलब यूज़र नेम क्लिक कर देंगे ना तो आप इसको स्किप करते हैं। अगर आपका नाम एक्सेप्ट नहीं हो रहा तो वो बाद में भी आप मतलब कर सकते हैं। तो ये देखें ये इसने ये एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। सक्सेसफुल लॉगिन हो चुका है हमारा। और यहाँ पे मैं आपको अकाउंट भी चेक करवा देता हूँ जिसके ऊपर मतलब हमें लाइव का भी ऑप्शन आया है और यहाँ से परचेजिंग का भी ऑप्शन आया है। तो यहाँ पे ये देख लें, ये कॉइन भी हम यहाँ से बाय कर सकते हैं। Pakistan का अकाउंट हो तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं आता, ठीक है, अदर कंट्री का ही आता है। तो अब आपने क्या करना है, अब इस अकाउंट को आप अपने चाहे प्ले स्टोर वाले अकाउंट पर लॉगिन कर लें, चाहे आप किसी और मतलब जो भी आपके पास TikTok है जो कि आपके मोबाइल में चल रहा है, आप वहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं एज ए यूएसए का अकाउंट। तो इस तरीके से आपने पहला मतलब यूएसए बेस्ड अकाउंट बनाना है जो कि मैंने आपको लैपटॉप पे बताया, ठीक है। अगर समझ नहीं लगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको बता दूंगा। अगर आपके पास आरडीपी नहीं है तो आप वीपीएन भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन वीपीएन आपने अच्छा यूज़ करना है, ठीक है। और आपने ईमेल वो यूज़ करना है जिसके ऊपर कोई भी यूएसए का या कोई भी अदर का अकाउंट ना बनाओ, ठीक है। तो यहाँ पे लाइव का भी ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप इसको स्विच वगैरह भी कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं मोबाइल की। मोबाइल पे आ जाते हैं जी। यहाँ पे ये देखिए मैं मोबाइल के अंदर आ चुका हूँ। मोबाइल के अंदर आपने कैसे बनाना है, ठीक है। अब ये खासकर पाकिस्तानियों के लिए है। सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपने यहाँ पे एक वीपीएन सर्च करना है जिसका नाम है ब्राउज़र। ब्राउज़र वीपीएन आपने जैसे ही मतलब लॉगिन करना है ना, ये फ्री वाला है, बिल्कुल आपका कोई एक रुपया भी नहीं लगेगा। अगर आपके पास कोई पेड वीपीएन है या कोई और वीपीएन है वो भी चल जाएगा, लेकिन मैं आपको ब्राउज़र वीपीएन मतलब सजेस्ट करूंगा। अब ये वाला मैं क्यों आपको सजेस्ट कर रहा हूँ अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे ये देखें, जैसे ही हमने इसको इंस्टॉल कर लिया, अब यहाँ पे देखें आपको कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा फ्री में मिल रही हैं, ठीक है। आपको यूएसए भी मिल रही है और ऑस्ट्रेलिया भी मिल रही है। इन दोनों कंट्रीज़ में से किसी एक कंट्री को आप सिलेक्ट करके बना सकते हैं। तो मैं ऑस्ट्रेलिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ऑस्ट्रेलिया मतलब यूके, ठीक है। उसके बाद इसको मैं परमिशन दे देता हूँ। जैसे ही मैं इसको परमिशन दूंगा तो ये मेरा लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख लें you are all set, इसको मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद नीचे एक ऑन का बटन है, मैं इसको मतलब ऑन कर लेता हूँ ताकि मेरा वीपीएन इसके साथ कनेक्ट हो जाए। जैसे मैं इसको ऑन करूँगा तो ये मेरा वीपीएन कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का आ गया है। अब आपने क्या करना है, आपने अपने ब्राउज़र में आना है। ब्राउज़र में आने से पहले अगर आपके मोबाइल में TikTok है तो वो आपने अनइंस्टॉल कर देना है और अपने ब्राउज़र में आके आपने TikTok सर्च कर लेना है, ठीक है। अगर आपका मतलब इंस्टॉल है तो वो फिर अकाउंट नहीं बनेगा। उसके बाद जैसे ही हम ब्राउज़र में आएंगे तो ये TikTok हमने ओपन किया है तो ये कह रहा है कि यहाँ पे आप इसको स्क्रॉल कर सकते हैं, ठीक है।
स्क्रॉल करने से पहले आपने क्या करना है, आपने थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको रिक्वेस्ट है डेस्कटॉप मोड पे कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है, मोबाइल को। अब हम आ गए हैं रिक्वेस्ट है डेस्कटॉप वाले मोड पे। तो यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन राइट कॉर्नर पे आ रहा है, आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अगर आपके पास पहले जीमेल है तो आपने सिंपल जीमेल के साथ कनेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास जीमेल नहीं है, कोई फ़ोन नंबर है जिसके ऊपर TikTok नहीं बना हुआ, तो आप उससे भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या करूँगा, यूज़ ए फ़ोन नंबर और ईमेल पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। वैसे किसी भी के साथ आप अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये चेक करें, ऑस्ट्रेलिया का फ़ोन नंबर आ रहा है, ए you plus sixty one आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये ऑस्ट्रेलिया की आईपी मतलब डिटेक्ट हुई हुई है, लगी हुई है इसके ऊपर। तो आपने सिंपल क्या करना है, आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे ऐड कर देनी है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ ऐड करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने सिंपल अपना ईमेल सेलेक्ट कर लेना है जिसके ऊपर आप अकाउंट बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो सिंपल मैं यहाँ पे इसको भी स्विच कर लूँगा और जीमेल पे मतलब चला जाऊँगा और जीमेल यहाँ पे पुट कर दूंगा। जीमेल आपके पास कोई भी होना चाहिए जिसके ऊपर पहले यूएसए का अकाउंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सिंपल ईमेल पुट करने के बाद यहाँ पे मैंने पहले ही ईमेल बनाया हुआ था जो कि मोबाइल के लिए था, यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ ईमेल का जो मैंने मतलब पहले क्रिएट किया गया है, ठीक है। तो आपने इसी तरह इसको मतलब लगा लेना। लगाने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने सेंड कोड पे क्लिक कर देना है ताकि हमें ओटीपी रिसीव हो, ठीक है। आपने क्या करना है, जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका ये ओटीपी आपके उस जीमेल पे चला जाएगा जो आपने मतलब अपने ब्राउजर में, अपने फ़ोन में या जहाँ पे भी आपने लॉगिन किया हुआ है, ये ज़रूरी है, ठीक है। तो ओटीपी आने के बाद यहाँ पे मैं ओटीपी पुट करूँगा, ठीक है, ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ। तो ओटीपी रिसीव हो चुका है, यहाँ पे सिंपल मैं ओटीपी लिख लेता हूँ ताकि हमारा TikTok account create हो सके। उसके बाद आपने सिंपल क्या करना है, आपने इसको नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे ही आप इसको नेक्स्ट करेंगे तो हमारा ये TikTok का अकाउंट क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें, बाज़ औक़ात ये आपको दो दफ़ा कहेगा कि क्लिक करें, तो आपने परेशान नहीं होना, आपने इसको दो दफ़ा ही क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे ये देखें, ये यूज़र नेम मांग रहा है, तो आपने यूज़र नेम कोई भी डाल देना, ठीक है। अगर आप नहीं डालेंगे तो बाद में भी वो यूज़र नेम आप डाल सकते हैं। तो ये देख लें, जैसे हमारा मतलब अकाउंट क्रिएट हुआ है तो यहाँ पे वो हमें इंटरेस्ट हमारा पूछ रहा है कि आप किस में इंटरेस्टिंग है या कोई किस में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आपने वो दे देना। उसके बाद स्टार्ट वॉचिंग पे क्लिक कर देना है, इसको अलाउ कर देना है। उसके बाद स्वाइप अप स्वाइप डाउन करके ये अपना स्टार्ट कर लेना, ठीक है। अब आपने अपनी प्रोफाइल पे आ जाना, ठीक है। जैसे आप प्रोफाइल पे आएंगे तो यहाँ पे ये कह रहा है कि अब आपने इसको लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करने के लिए आपने ईमेल यहाँ पे वही डालनी है जिस ईमेल पे अभी आपने अकाउंट बनाया और उसको आपने सेव कर देना है। सेव करने के बाद ये फिर ओटीपी वहाँ आपके मोबाइल के उस मतलब जीमेल पे भेजेगा ताकि वेरिफिकेशन हो सके। जो यूएसए और यूके का है ना, वो इसीलिए आपको दो दफ़ा वेरिफिकेशन मांगता है ताकि उनको लगता है कि ये मतलब ठीक नहीं है। तो ये देख रहे हैं, अभी हमने नाम नहीं डाला, क्रिएटिव टूल पे चले जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे मोनेटाइजेशन वाला सेक्शन आ चुका है। तो इसके ऊपर मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हमारा जो मोनेटाइजेशन वाला सेक्शन है ना वो आ चुका है। ये देख लें, क्रिएटिविटी बीटा प्रोग्राम का ऑप्शन आ चुका है, मतलब हमारा जो क्रिएट किया गया अकाउंट है ना वो बिल्कुल बन चुका है। अब तीसरा मेथड मैं आपके साथ शेयर करूँ, आपने क्या करना है, आपने अपना मतलब यूट्यूब ओपन कर लेना है। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपने लिखना है how to create usa tiktok account, आगे लिख देना है बाय earn with tariq, मतलब आपने अपने भाई का नाम लिख देना है।
अब लिखने के बाद आपके सामने एक वीडियो आ जाएगी, उस वीडियो में आपको एक सॉफ्टवेयर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे ये देखें जिसके ऊपर लिखा हुआ है ना विदाउट वीपीएन, ठीक है, ये सेंटर वाली वीडियो, इसको आपने ओके करना है। ओके करने के बाद अब यहाँ पे आपको वो सॉफ्टवेयर मिलेगा। अब सॉफ्टवेयर आपको कहाँ पे मिलेगा, आपने इसके डिस्क्रिप्शन में नहीं जाना, ठीक है, ये डिस्क्रिप्शन है, आपने इसके कमेंट सेक्शन में जाना है, ठीक है। जैसे आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे ना तो ये देख लें, ये कमेंट में पहला ही मेरा कमेंट पिन है, ठीक है। ये दोनों आपने इंस्टॉल कर लेने हैं अपने मोबाइल में। आपको आरडीपी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको आरडीपी लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको वीपीएन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्टली आपके इंस्टॉल होगा। और जब ये इंस्टॉल होता है ना तो आपने कंटिन्यू एनीवे करना है। बाज़ औक़ात आप इसको डिक्लाइन कर देते हैं तो वो आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं होता, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इसको ले लेना है और अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके जितने मर्जी अनलिमिटेड TikTok के यूएसए बेस अकाउंट बना सकते हैं किसी भी पाकिस्तानी फ़ोन नंबर पे, किसी भी पाकिस्तानी जीमेल पे, बहुत आसानी से। होप्स हो कि ये तीसरा मेथड आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। मजीद ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।